इम्प्लीमेंटेशन में बड़ी चीज़ें हैं जो हमारे दरमियान में हायल होती हैं।
घरों में बच्चियाँ काम कर रही हैं, भट्टों पे बच्चों का काम कर रहे हैं, इनके तशद्दुद के केसेस भी बहुत ज़्यादा हमारे सामने आ रहे हैं।
भट्टों का बच्चों का काम करना बहुत ज़्यादा आते हैं कि सबसे पहली बात यह है कि लोगों को एजुकेट करें, पेरेंट्स को एजुकेट करें, ना रखें।
उस पर लॉ क्या कहता है? ठीक है, क्योंकि अपर क्लास में ये चीज़ बहुत देखी जाती है कि वो बहुत छोटे छोटे बच्चे उनके घरों में उन्हीं के छोटे बच्चों को संभाल रहे होते हैं और जिन बच्चों की उम्र इस वक्त खेलने कूदने की होती है।
हम्म, उन्हीं के संभाल रहे होते हैं। अगर मुआशरे का एक आप एक अच्छा शहरी पैदा नहीं कर सकते, बना नहीं सकते, तो क्या ज़रूरत है बारह बारह बच्चे पैदा करने की?
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम Qanoon k daire main मैं हूँ आपकी मेज़बान ताहिरा अली राना। नाज़रीन, आज जिस टॉपिक पे बात करने के लिए हम यहाँ मौजूद हैं वो है child labour. Child labour एक संगीन जुर्म है। आर्टिकल 25 ए के तहत 16 साल से कम उम्र बच्चे से ज़बरदस्ती काम करवाना जुर्म है, जिसकी सज़ा एक साल कैद और बीस हज़ार के करीब जुर्माना है। नाज़रीन, इस टॉपिक पे बात करने के लिए आज हमने प्रोग्राम में मदऊ किया है माहिर कानून मैडम नरगिस नाहीद साहिबा को, जो कि ex assistant attorney general of Pakistan भी रह चुकी हैं। आइए उनसे जानते हैं कि child labour और child work में क्या फ़र्क है, इनकी क्या सज़ाएँ हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप?
अस्सलाम फाइन, आप कैसे हैं?
पहले तो बहुत शुक्रिया आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। मैडम मुझे बताइएगा बेसिकली child labour क्या है और कानून इस हवाले से क्या कहता है?
You welcome. Child labour ये है कि बच्चों से काम करवाना, और हमारा जो कानून, हमने जो child labour के हवाले से child labour laws जो है, जो कि पंजाब में हमने लागू किए, वो 2019 में एक कानून बनाया गया, जिसके तहत ये कि 15 साल से कम उम्र जो बच्चा है उससे हम काम नहीं करवा सकते।
बिल्कुल ठीक है।
वो child labour में बच्चे आएंगे जो 15 साल से कम उम्र के बच्चे हैं,
तो नाज़रीन, पंद्रह साल से कम उम्र कोई भी बच्चा लेबर नहीं कर सकता।
नहीं कर सकता। अच्छा, फिर इसको कौमी असम्बली ने भी इसको इसको पास किया।
ठीक है।
उसके हिसाब से आप देखें ना कि जो हमारे मुल्क की जितनी भी सूबे हैं उन सब में ये तमाम जो चीज़ें हैं ये अपनी तरफ से उन्होंने लागू की हैं। अब जैसे कि आप देखिए सिंध है, बलोचिस्तान है, केपी की है, पंजाब में तो खैर इन्होंने जब स्टार्ट किया और जब कौमी असम्बली ने इसको कर दिया,
कौमी असम्बली में इसका बिल कब पास हुआ?
ये 2019 के बाद ही चला गया। जैसे पंजाब में हुआ है उसी वक्त ही वो कौमी असम्बली में जाके और फौरी तौर पर पास हो चुका है।
ठीक है, बिल पास हो चुका हुआ है।
और इसके लिहाज से तमाम जो हमारी सूबाई असम्बलियाँ हैं और ये हमारे सूबे में इसके ऊपर वर्क भी हो रहा है।
ठीक है,
लेकिन आप ये देखें ना कि आ, हमारा ये जो अब यहाँ पे आता है कि हमारा सिंध जो है वो इसके लिए क्या कर रहा है। हमारा सिंध, आप ये देखें बलोचिस्तान में सी पी यूज़ यानी चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट्स, इसके इसके नाम से एक उन्होंने इदारा बनाया हुआ है जिसमें बच्चों की प्रोटेक्शन का काम होता है।
ठीक है, बिल्कुल।
इसी तरह सिंध में चाइल्ड चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी, ये सी पी ए, ये सिंध में है। अच्छा, फिर के पी के में आप देखें, के पी के में उन्होंने सिंध में बनाया है चाइल्ड प्रोटेक्शन कमीशन बनाया है सिंध में, और के पी के में बनाया है चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो यानी बच्चों की जो वेलफेयर के लिए इसी तरह पंजाब में भी चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है।
ठीक है, मतलब हर सूबे ने अपने अपने बिल जो है वो उसके पास हुए हैं।
हर सूबे में बनाया हर सूबे में पास।
तो मैडम बिल पास होने के बावजूद इसकी जो है वो शरह क्यों दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, तादाद क्यों बढ़ रही है इसकी?
हम्म अब ये तादाद क्यों बढ़ रही है? आप ये देखें ना कि उस वक्त तक उस बिल का कोई फ़ायदा ही नहीं होता जब तक उसके ऊपर आप अमल नहीं करवाएंगे।
इम्प्लीमेंटेशन।
इम्प्लीमेंटेशन बहुत ज़रूरी है। किसी भी चीज़ की जब इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती तो फिर उस पर क्या फ़ायदा, उसका उस पर तो काम हो नहीं रहा।
हम्म हम्म।
इम्प्लीमेंटेशन में बड़ी चीज़ें हैं जो हमारे दरमियान में हायल होती हैं।
बिल्कुल।
उसमें हमारे जो पेरेंट्स हैं, जो उन बच्चों के पेरेंट्स हैं, वो भी कभी तामुन नहीं करते। आप ये देखिए कि वो अपने बच्चों को सिर्फ इसलिए पैदा करते हैं, बेशुमार बच्चे यूँ पैदा करते हैं कि वो उनके लिए आ, वो कमा के लेके आएंगे और वो अपना घर चलाएंगे, कमाई का सबब बन सके।
बिल्कुल, कमाई का सबब बन सके। बिल्कुल।
और बावजूद इसके कि इस पर सख्ती से उन्होंने पाबंदी लगाई हुई है, लेकिन उसके बावजूद आप ये देखें, कभी भी आप गाड़ी रोक लें, किसी आप किसी जगह पे सिग्नल पे रोकें, आप देखें भिखारियों की तादाद मदर्स के साथ छोटे छोटे बच्चे भी होते हैं।
सिग्नल पे गाड़ी रोक लें, वहाँ पे भिखारियों की तादाद बहुत ज़्यादा होती है। बिल्कुल ऐसे ही है।
इवन जो गोद में उठाए हुए मासूम बच्चे हैं उनको भी उन्होंने आदत डाली होती है, वो भी आगे हाथ करके आपसे मांगते हैं।
मतलब उनका भी यही फ्यूचर है कि उन्होंने एट the end मांगना ही है।
उनका यही फ्यूचर है।
तो पेरेंट्स जो इस चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं, इन उनके अगेंस्ट कोई लॉ है, क्या कहता है, क्या सजाएं हैं?
बिल्कुल ठीक है। सज़ाएं तो इसमें बिल्कुल उन लोगों के लिए है जो कि उन्हें अपने पास रखते हैं।
हम्म।
आप देखिए कि ये सबसे जो वर्स्ट child labour की किस्म है वो है घरों में बच्चों का काम करना।
बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, फिर ये है कि ज़रूरी फार्म्स में बच्चों का काम करना,
मैम घरों में बच्चियां काम कर रही हैं, भट्टों पे बच्चों का काम कर रहे हैं, इनके तशद्दुद के केसेस भी बहुत ज़्यादा हमारे सामने आ रहे हैं, उस पर लॉ क्या कहता है?
भट्टों का बच्चों का काम करना बहुत ज़्यादा आते हैं। आप ये देखिए सेक्सुअल हैरेसमेंट जितनी इन छोटे बच्चों को की जाती है कोई कहीं।
बिल्कुल।
अच्छा, फिर एक और है, इन बच्चों के ज़रिए आप देखें कि वो ड्रग्स का काम भी लेते हैं छोटे छोटे बच्चों के ज़रिए ना, उन्हें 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 खुद भी आहिस्ता आहिस्ता आदी करते हैं, फिर उन बच्चों को ऐसी जगह पे उनकी शटलिंग कर देते हैं जहाँ पे जैसे अफ़गानिस्तान में बच्चों को भिजवा दिया उन्होंने,
ठीक है। ठीक है। और ये बच्चों के हाथ पाँव तोड़ दिए और किसी जगह पे बिठा दिया उनको बांधने के।
हाथ पांव तोड़ दिए मांगने के लिए कि कोई वहां जाके पहचान भी ना सके।
बिल्कुल।
फिर वो बच्चे बेचारे क्या करते हैं, वो दहशतगर्द बन जाते हैं। अब जब बचपन से उनको तालीम तरबियत इस किस्म की दी जाएगी तो फिर बच्चे तो ये करेंगे, लेकिन उसकी मेन वजह हमारे मुल्क में पॉवर्टी है, गुर्बत है।
बिल्कुल। गुर्बत इसकी एक मेन वजह है, बिल्कुल।
गुर्बत पे अगर काबू मैं कहती हूँ डाल लिया जाए ना, तो ये बड़ी चीज़ों के मसाइल हैं जो हम उससे बच सकते हैं।
ठीक है। तालीम और गुर्बत इसके बड़े अहम जो है वो वजूहात हैं इस child labour के।
हाँ बिल्कुल, Child labour के, क्योंकि हमारे मुल्क में देखिए तालीम जो है ना, अब अब हुकूमतें तो सारी कहती हैं जी हम मुफ्त तालीम भी देना चाहते हैं, लेकिन फिर ये है कि उन बच्चों को फॉलो अप करना बड़ा ज़रूरी है कि क्या वो वाकया बच्चे वहाँ पढ़ रहे हैं, स्कूल से भाग तो नहीं रहे, या पेरेंट्स वहाँ से निकाल तो नहीं लेके उसको लेके भिजवाते नहीं है।
ठीक है। बिल्कुल। ठीक है। पेरेंट्स मैम भिजवाते ही नहीं है स्कूल में बच्चों को
ये तो यही तो तालीम तो देनी है ना हमने लोगों को, एजुकेट करना है मुआशरे को।
एजुकेट।
जब तक मुआशरा हमारा एजुकेट नहीं होगा उस वक्त तक हम ये सब मसाइल जो है उसका सामना करते रहेंगे। और ये बच्चे, मासूम बच्चे जो हैं, ये बेचारे ये इसी तरह ही ये इस किस्म की वो जो मजदूरी है उसके भट्टे में वो खुद भी बच्चे सारी ज़िंदगी इसी तरह ज़िंदगी गुजार,
नफ्सियात पे बच्चों की बड़ी असर पड़ता है, उनका सारा का सारा फ्यूचर तबाह हो जाता है। तो मैम क्या इस तरह के स्टेप्स हम लें कि जिन जिस जिन स्टेप्स के बाद हम इसको कम कर सकें?
बहुत बहुत मॉरली।
मैंने पहले भी कहा है कि सबसे पहली बात यह है कि लोगों को एजुकेट करें, पेरेंट्स को एजुकेट करें, उन्हें बताएं कि तुम्हारे बच्चों के लिए पढ़ना कितना ज़रूरी है, उन बच्चों की लाइफ के लिए, उनकी अखलाक के लिए, उनके मुआशरे में एक अच्छा शहरी बनने के लिए उनकी तालीम उनके लिए कितनी ज़रूरी है।
ठीक है। ठीक है। हम्म।
फिर दूसरी बात यह है कि लोगों को भी एजुकेट करें कि वो भी छोटे बच्चों को ना रखें।
क्योंकि अपर क्लास में ये चीज़ बहुत देखी जाती है कि वो बहुत छोटे छोटे बच्चे उनके घरों में उन्हीं के छोटे बच्चों को संभाल रहे होते हैं और जिन बच्चों की उम्र इस वक्त खेलने कूदने की होती है उनके बच्चों को जो है वो संभाल रहे होते हैं।
हम्म, उन्हीं के संभाल रहे होते हैं। सही आपने कहा, बिल्कुल बिल्कुल यही कुछ हो रहा होता है कि वो छोटे छोटे बच्चे उठा रहे होते हैं, उनका काम ये होता है या तो सारा दिन टेबलें साफ़ करनी है या बच्चे खिलाने हैं या फिर मार भी वही बच्चे खाते हैं। आपने देखा नहीं तशद्दुद के कितने वाक़यात होते हैं, घरेलू तशद्दुद, कभी बच्चों को इस्त्री से जला दिया जाता है, कभी बच्चों को मारा पीटा जाता है, कभी खुदा न खास्ता इस लेवल तक उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है कि बाज़ औक़ात तो बाज़ बच्चे तो वो सर्वाइव ही नहीं कर पाते।
बिल्कुल, दिन ब दिन केसेस बढ़ते जा रहे हैं। ठीक है।
फिर
तो ये जो लोग इन बच्चों को अपने घरों में काम काज पे रखते हैं उनके लिए भी लॉ में कोई सजाएं हैं?
वो उनके लिए मैडम सजाएं हैं, बिल्कुल सजाएं हैं, उन लोगों के लिए भी सजाएं हैं और उन पेरेंट्स के लिए भी हैं कि जो बच्चों को ज़बरदस्ती वो काम पे मजबूर करते हैं। मैं तो यहाँ पे ये कहूँगी कि हमारे मुल्क में थोड़ा सा कुछ अगर आबादी पे कंट्रोल कर लिया जाए, आप ये देखिए ना, अगर मुआशरे का एक आप एक अच्छा शहरी पैदा नहीं कर सकते, बना नहीं सकते, तो क्या ज़रूरत है बारह बारह बच्चे पैदा करने की?
ठीक है।
आप ये देखिए ना कि वो बच्चे बेचारे ना पढ़ सकते हैं, ना कोई अच्छा मुआशरती मकाम हासिल कर सकते हैं, उनका मुकद्दर।
ठीक है। तो मैम आप अभी सज़ाओं की बात कर रही थी, सज़ाएं हैं क्या उन पेरेंट्स के लिए और उन लोगों के लिए जो उनको अपने घरों में कामों पे रखते हैं?
उनमें फ़ाइन्स भी है और इसके अलावा उनकी इम्प्रिजनमेंट भी है, उनकी फ़ाइन फ़ाइन है बहुत ज़्यादा, उनके लिए जुर्माने किए हैं उन लोगों ने।
ठीक है। कितना कितना जुर्माना है?
लेकिन मुख्तलिफ ये जगह पे इस तरह है कि कुछ, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि अगर कुछ थाउजेंड जुर्माना आप कर भी दें तो जो एक अमीर तरीन बंदा है वो तो आराम से अदा कर देगा, लेकिन उस पेरेंट के लिए बहरहाल मुश्किल हो जाएगा जो मांगते हैं और अपने बच्चों को भी मंगवाते हैं।
ठीक है।
तो कुछ थाउजेंड इसमें उन्होंने कर दिया है। फिर उन्होंने इसमें ये कि दूसरी भी सज़ाएँ उन्होंने रखी हैं कि आप लोगों को बहरहाल अगर आप बिल्कुल उन बच्चों के साथ इतना ही बुरा सलूक करेंगे तो फिर अदरवाइज़ भी आपके लिए फिर उसके लिए जेल भी जाना पड़ जा पड़ सकता है।
ठीक है।
ये बात हो रही थी कि child work क्या है और child labour क्या है।
बिल्कुल। Child labour और child work में फ़र्क क्या है?
child work क्या है या अच्छा, उसमें ये होता है कि child labour तो ये है कि आप बच्चों से आप काम करवा रहे हैं, टेबलें साफ़ करवा रहे हैं, बच्चों से आप ईंटें बनवा रहे हैं, भट्टे पे बच्चे ईंटों के भट्टे के हवाले से मैं आपको
मतलब पंद्रह साल से कम उम्र बच्चे से काम कराया जा रहा है वो child labour में शुमार हो,
child labour में शुमार होता है, ज़बरदस्ती करवाया जा रहा है, वो बच्चा नहीं चाह रहा कि मैं काम करूं।
ज़बरदस्ती करवाया जा रहा है। ठीक है।
अच्छा, उसमें मैडम देखें कि बाज़ औक़ात भट्टे पे नस्ल दर नस्ल लोगों को ग़ुलाम बनाया जाता है, साल साल दो दो साल के मुआहिदे उनसे किए जाते हैं और बावजूद कोशिश के फिर वो बच्चे वहाँ से निकल नहीं सकते।
ठीक है। ठीक है। ठीक है।
मगर उसमें कसूरवार कौन है? सबसे पहले उनके माँ बाप कसूरवार हैं जो उनसे एडवांस पकड़ा हुआ होता है उन्होंने भट्टे वालों से, जब वो काम नहीं छोड़ सकता।
ठीक है। कि वो बच्चा चाहे भी तो वो काम नहीं छोड़ सकता।
और आप ये देखें, कभी डॉक्यूमेंट्रीज अगर आपने देखी हो तो एक छोटे छोटे बच्चे होंगे जो बेचारे ईंटें बना रहे हैं या कभी कोई ईंटें बीच में डाल रहे हैं, और वो कितना हार्मफुल है भट्टे के अंदर ईंटों भी डालना, फिर उसे बनाना, फिर ये सारे काम करना।
ठीक है।
अच्छा, child work जो है वो क्या है? child work क्या है एक्चुअली?
बिल्कुल।
वैसे अगर आप देखें ना तो child labour, child work आपको बराबर सा एक ही जैसा तकरीबन नजर आएगा,
मतलब नाम सुनने में ऐसा लगता है जैसे दोनों मिलती जुलती चीज़ें हैं।
मिलती जुलती चीज़ें।
ठीक है।
लेकिन child work बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि ठीक है बच्चे को हुनर सीख रहे हैं।
ठीक है।
आप देखें ना, अगर वर्कशॉप पे बच्चा गया है, उसके ऊपर वो कोई हुनर सीख रहा है, अगर
बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि हमारे अच्छे खासे घरानों के बच्चे ऐसे होते हैं जो तालीम पे फोकस नहीं करते या पढ़ना नहीं चाहते या पढ़ नहीं सकते, तो उनको भी हुनर सिखा दिया जाता है।
हम्म हुनर सिखा दिया जाता है। आप, आप मोस्टली आप ये देखें ना, साइकिलों वाली दुकान पे देख लें, बाइक मोटरसाइकिलों की दुकान पे देखें, <clears throat> गाड़ियों की दुकान पे देखें कि बच्चे उसके ऊपर कुछ सीख रहे भी होते हैं। चलो वो सिर्फ उनकी कोई वो वो child labour उनके हिसाब से ये नहीं है कि वो तनख्वाह पे उस पर काम कर
हम्म हम्म। मतलब फोर्सफुली उस बच्चे से काम नहीं किया कराया जा रहा, उसको कोई ना कोई हुनर सिखाया जा रहा है।
हुनर सिखाया जा रहा। आप ये देखें ना कि होटल पे काम करना और किसी वर्कशॉप में काम करना मुख्तलिफ चीज़ें।
बिल्कुल।
वर्कशॉप पे तो हाँ बच्चा सीखता है, सीखने के बाद ऐसा होता है कि तीन चार साल के बाद वो बड़ा एक्सपर्ट हो जाता है, कुछ कमाने के काबिल हो जाता है।
दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं।
लेकिन
ठीक है, मतलब यही डिफरेंस है child work और child labour में।
यही डिफरेंस है।
ठीक है, तो ये child work भी पंद्रह साल से कम उम्र का बच्चा कर सकता है?
कोशिश तो उन्होंने की है कि पंद्रह साल से कम उम्र बच्चे का हक है कि वो स्कूल जाए, ठीक है।
स्कूल जाए, बिल्कुल। हम्म हम्म।
लेकिन खुदा न खास्ता अगर वो बहुत ही कोई परेशानी है, बच्चा स्कूल चल ही नहीं सकता, दाखिल भी किया है, दो तीन साल बच्चे के लगाए भी हैं, वो नहीं फिर नहीं पढ़ सकता, तो चलो कोई हुनर तो सीखे ना, कम अज़ कम कोई हुनर हुनर तो सीखे ना।
नहीं पढ़ सकता।
बिल्कुल वो लोगों के वही बच्चे खिलाने के काम तो ना ना करे फिर।
Child labour एक बड़ी वजह है जिसके तहत बच्चों के साथ उनको सेक्सुअली हरास किया जाता है, उनके साथ ज़्यादती और तशद्दुद के केसेस दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं।
हम्म बढ़ते जा रहे हैं, एग्जैक्टली, बिल्कुल बढ़ते जा रहे
ठीक है, कोई फॉरम ऐसे मौजूद है हमारे पास, मतलब अगर कोई आसपास हम देखें कि इस किस्म के केसेस नज़र आ रहे हैं तो हम कहाँ रिपोर्ट करें?
हैं। Child protection bureau, child protection bureau, child protection units, इसी तरह चाइल्ड प्रोटेक्शन, ये जितनी चीज़ें उन्होंने जैसे कमीशंस, आप फौरी तौर पे वहाँ जाके रिपोर्ट करें, फिर वो आगे जाके देखते हैं कि कौन कर रहा है, कहाँ पे कर रहा है, उनका काम है उनको पकड़ना।
child protection bureau में हम जाके वहाँ पे उनको रिपोर्ट कर सकते हैं। ठीक है, ठीक है। अपने आसपास होने वाले इस किस्म के किसी भी केस को आप चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में रिपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपका मेरा ये अखलाकी फ़र्ज़ है।
हाँ बिल्कुल फ़र्ज़ फ़र्ज़।
मैडम आपको बहुत शुक्रिया, आपने अपने बिज़ी टाइम में से हमारे लिए वक्त निकाला।
So nice of you, thank.
नाज़रीन, हमारे मुल्क का मुस्तकबिल इस वक्त तालीम हासिल करने के बजाय अपने घरों का चूल्हा जलाए रखने में मसरूफ़ है। ये उन बच्चों का हक है और वालिदैन का फ़र्ज़ है कि उनको बुनियादी तालीम फ़राहम की जाए। अगर कुछ ऐसे मसाइल हैं कि आप उनको तालीम नहीं दे सकते तो उन्हें कुछ ऐसा हुनर दे दीजिए जो मुस्तकबिल में उनके काम आए। ज़रा सोचिएगा। इसी के साथ मुझे ताहिरा अली को इजाज़त दीजिए। अगले प्रोग्राम में किसी नए टॉपिक के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।